हेलो दोस्तों, welcome to fundamental trader. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए vikas life की शेयर को लेके आया हूँ। इसकी कंपनी की स्टॉक पे हम डिस्कस करेंगे कि इसमें आपको आखिर करना क्या चाहिए। देखिए, इस वीडियो में मैं कोई भी बाय करने के बातें नहीं बोलूँगा और ना ही कुछ सेल करने के बातें बोलूँगा। ये वीडियो जो है वो न्यूट्रल है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ फोकस करेगा इसके fundamentals पे, इसके टेक्निकल्स पे और साथ ही साथ इसके फाइनेंशियल्स भी कैसे हैं, कैसे इसके बैलेंस शीट है। सिर्फ इन बातों पे ही डिस्कशन होगी क्योंकि ये पेनी स्टॉक है और मैं अपने चैनल में, अपने वीडियोज में कभी भी पेनी स्टॉक की ना बाय करने की बात बोलता हूँ, ना ही सेल करने की बात बताता हूँ। मैं बस उसमें आपको रिस्क बताने की कोशिश करता हूँ कि इस पेनी स्टॉक में क्या रिस्क होती है और वो पेनी स्टॉक है तो किसी रीजन की वजह से पेनी स्टॉक है। तो चलिए वीडियो को समझते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये जो तेज़ी आप देख रहे हैं, ये जो तेज़ी आप दिखाई दे रही है आपको, ये तेज़ी क्यों है, कैसे है ये तेज़ी? अगर आपको पता होगा तो ये जो बाय की जा रही है, प्राइस ऊपर जा रही है, प्राइजेस जो है वो ऊपर कैसे जाते हैं? क्योंकि कोई आता है और वो मार्केट प्राइस पे बाय करता है, ठीक है। अगर वो कोई मार्केट प्राइस पे बिग अमाउंट में बाय कर रहा है तो ही प्राइस ऊपर जाती है। तो एक बात तो क्लियर है यहाँ पे कि ये जो प्राइस ऊपर लेके जा जा रहा है वो रिटेल की वजह से नहीं है, ठीक है। रिटेल इन्वेस्टर्स की वजह से तो प्राइजेस ऊपर नहीं जा सकती है क्योंकि रिटेल जो है वो हमेशा लिमिट ऑर्डर पे ही बाय करते हैं। और अगर आप मार्केट प्राइस पे भी रिटेल जो बाय करते हैं तो क्वांटिटी बहुत छोटी होती है। आप कितने क्वांटिटी बाय करोगे? 500 क्वांटिटी, 1000 क्वांटिटी, 2000 करो क्वांटिटी बाय करोगे। लेकिन जो मार्केट प्राइस पे जो बाय कर रहे हैं ना भाई, जो मार्केट प्राइस पे बाय करते हैं वो more than lakh lakh quantity से ऊपर बाय करते हैं सब। तो ये जो मार्केट को ऊपर लेकर जाया जा रहा है वो कभी ना कभी डंप होगा, हंड्रेड परसेंट डंप होगा, किसी भी लेवल पे डंप होगा। और जिस लेवल पे जाएगा ये, उसके बाद ये लोअर सर्किट लगेगी इसके अंदर। और फिर जब आप एक कैंडल में फंस जाओगे ना, जब एक भी लोअर सर्किट लगेगी ना, तो आप स्ट्रेस में आ जाओगे कि अब क्या करें, क्योंकि पेनी स्टॉक इतनी ज़्यादा रिस्क है। अगर लोअर सर्किट लगेगी ना तो आप बेच नहीं सकते हो, आप निकल नहीं सकते हो, वो आपका पूरा पैसा खा कर जाएगा। कितनी ज़्यादा रिस्क होती है। ये चार रुपये की स्टॉक आज आपको दिख रही है, अगर ये अपर सर्किट लगती रही तो ये दस रुपये भी जाएगा, बीस रुपये पे भी जा सकता है। और अगर लोअर सर्किट लगी तो ये वापस एक रुपये तक भी आ सकती है। और आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, ना बाय कर सकते हो ना सेल कर सकते हो अपर सर्किट और लोअर सर्किट पे। तो पेनी स्टॉक में इसलिए इतना ज़्यादा रिस्क होता है। और आज के इस वीडियो में मैं कुछ भी बाय और सेल के बातें नहीं बताऊंगा, बस सही रिस्क आपको समझाने वाला हूं कि क्या रिस्क होती है पेनी स्टॉक में। बाकी के सारे वीडियोस देख लो यूट्यूब पे, सब यही बताते हैं ये मल्टी बैगर है, आप इसमें बाय करके चलो, ठीक है। बस एक रिस्क के नाम पे वो ये बता देंगे कि ये पेनी स्टॉक है, ये रिस्की है, तो आप लिमिटेड क्वांटिटी में बाय करना, बस इतना बोलेंगे। लेकिन उसका पूरा वीडियो बनाने का मोटिव यही होता है कि इसमें आप बाय कर लो, अपना पूरा पैसा लगा दो।
तो ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो रिस्क को समझते नहीं है, जो थोड़ी सी भी रिसर्च नहीं करते हैं स्टॉक के पीछे और फिर बस बाय कर लेते हैं, किसी भी रेट पे आते हैं बाय कर लेते हैं, अपना बहुत ज़्यादा पैसा लगा देते हैं। तो ये जो मार्केट को ऊपर लेके जाया जा रहा है, आप देखिए ये जो मार्केट प्राइस पे जो बाय कर रहे हैं लोग, वो कभी तो अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, ठीक है। उनको भी पता है कि ये पेनी स्टॉक है, इसे कब तक ऊपर लेके जाएंगे। ये कोई एक आदमी बाय तो नहीं कर रहा है ना, इसे जो बाय कर रहे हैं वो कोई एक वेल्दी पर्सन बाय नहीं कर रहा। इसमें बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, बहुत सारे एफ डबल आई हो सकते हैं, कोई ग्रुप हो सकती है, कोई वेल्दी ग्रुप हो सकती है, कुछ भी हो सकते हैं, सब अलग अलग है। अगर इनमें से कोई भी आके सेल करने लग गया, ये बड़े लोगों में से कोई भी आके इसे सेल करने लग गए, तो ये जो भी पैसे लगाए हैं ना, ये जो भी इस लेवल पे पैसे लगाए हुए हैं, ये सब सेल करने लग जाएंगे। और जब सब कोई सेल करने लग जाएगा ना, तो ये वापस जो ऊपर गई है ना प्राइस, ये सपोर्ट जो बनाई है ना, इस सपोर्ट को भी ब्रेक कर देगा। तो पेनी स्टॉक में ये जो ऊपर लेके जा रहे हैं लोग, इनका कोई भरोसा नहीं है। ये आज पंप कर रहे हैं ना, कभी भी किसी भी लेवल पे डंप कर देंगे। मैं क्यों बता रहा हूँ ये डंप कर देंगे, इसके बैलेंस शीट को हम देखते हैं। चलिए, vikas multicorp और vikas life care, आप कुछ भी बोल लीजिए, ये जो स्टॉक इसकी जो बैलेंस शीट है उसकी ग्राफ कुछ इस तरीके से है। ये देखिए, ये जो जीरो लाइन है, ये बस ये जीरो लाइन के ऊपर नीचे ऊपर नीचे बस एक साइन कर्व बनती हुई चल रही है, ठीक है। इसका कोई ट्रेंड नहीं है, मैं बताता हूँ क्यों। आप देखिए इसकी जो बैलेंस शीट है मैं वो चेक कर रहा हूँ। आप देखिए ये क्वार्टर के रिजल्ट्स है, इसकी हिस्ट्री मैं दिखा रहा हूँ आपको। सेल्स है, ये देखिए इसके जो सेल्स दिखा रहे हैं आपको, सेल्स कभी अप कभी डाउन, कभी अप कभी डाउन। अगर आप इसके ट्रेंड को देखेंगे तो कोई ट्रेंड ही नहीं है। प्रॉफिट की बात करें, ये देखिए कभी अप कभी डाउन, कभी अप कभी डाउन, ये तो नेगेटिव में भी चली गई थी, फिर अप कभी डाउन। आपके सामने मैंने ये प्रॉफिट एंड लॉस के सीट लगाई है। ये जो प्रॉफिट एंड लॉस के सीट है वो ईयरली बेसिस पे बनती है, एनुअल बेसिस पे बनती है। आप यहाँ पे इसके नेट प्रॉफिट को ज़रा नज़र डालिए। 2015 में 0.4 करोड़ की थी, एक अच्छी ट्रेंड थी, धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा था, ऊपर की तरफ जा रहा था। मार्च 2020 में अचानक इसकी जो प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट, वो आधी हो गई, ठीक है। मार्च 2019 में 2 करोड़ थी, मार्च 2020 में 1 करोड़ हो गई। और मार्च 2020 मतलब कोविड के पहले, कोविड के पहले ही इसकी प्रॉफिट जो है वो आधी हो गई थी। और इसकी बैलेंस शीट पे देखते हैं, इसकी जो टोटल रिजर्व्स है ज़रा इस पर नज़र आप डालेंगे।
इसका जो रिजर्व है वो माइनस बारह करोड़ में है, माइनस ट्वेल्व करोड़ में, ये बात को आप समझ लीजिएगा। मार्च 2019 में 23 करोड़ थी और इसकी अगर आप ट्रेंड को देखेंगे तो ये अपने रिजर्व से ही पैसे खाली करते जा रहा है। इस बात को देखिए, ये सबसे एकदम डेंजरस बातें होती है जो रिजर्व से ही अपने पैसे को खाली करते चल जाता है। टाटा मोटर्स जो है वो इसलिए ब्रेकडाउन दिया क्योंकि इसके रिजर्व्स के पैसे ही खाली होते चले गए, इसके रिजर्व ही खाली होते चले गए और इसके रिजर्व नेगेटिव में हो गई। और यही है, और ये सबसे ज़्यादा रिस्क लगती है। आप इसके देखो रिजर्व जो है माइनस में, रिजर्व का मतलब वो पैसा जो कंपनी अपनी सेफ वॉलेट में रखती है, अपने अकाउंट में रखती है इमरजेंसी फंड के लिए, अपने कंपनी के एक्सपेंशन के लिए। कल को अगर पैसे की ज़रूरत हो गई तो वो किसी बैंक के पास ना जाए, किसी से पैसे डेब्ट लेने की ज़रूरत ना पड़े, उसके पास खुद का पैसा होता है। आपके अकाउंट में आप बैकअप मनी रखते हो, ठीक उसी तरह से ये रिजर्व मनी है। तो रिजर्व की जो मनी है वो नेगेटिव है, मतलब ये लोन लेके ही चल रहा है और इसकी जो डेप्ट है वो और ज़्यादा बढ़ते हुई नज़र आएगी आपको आने वाले दिनों में। एक्सपेंडिचर जो है वो 149 करोड़ की है, ये बात को आप याद रखिएगा। मतलब एक साल में कंपनी को चलाने के लिए इसके पैसे जो लगते हैं वो अप्रॉक्स 150 करोड़ लगती है, ठीक है। 150 करोड़ से खर्च लगता है अपने कंपनी को चलाने के लिए। लेकिन अगर इसका पास जेब में पैसे की बात करोगे, कंपनी को चलाने के लिए ऑलरेडी कितने पैसे हैं, तो वो पैसे तो है नहीं इसके पास, उल्टा और ज़्यादा डेप्ट है। तो कंपनी चलाने के लिए पैसे नहीं है, कंपनी चलाने के लिए इसे डेप्ट लेना पड़ेगा। और क्योंकि मिनिमम जो पैसे हैं वो 149 करोड़ तो इसको चाहिए ही चाहिए, और धीरे धीरे ये भी डिक्रीज होते जाएगी एक्सपेंडिचर इसकी। तो बैलेंस शीट जैसे कि आपको मैंने बताया, ठीक उसी तरीके से जीरो के लेवल पे ऊपर नीचे हो रही है, मैक्सिमम जो है इसकी नेगेटिव में है। तो आप सोचिए ये जो प्राइजेस को ऊपर लेके जाया जा रहा है, जो मार्केट प्राइस पे बाय कर रहे हैं, वो किस बेसिस पे बाय कर रहे हैं, मतलब क्या देख के बाय कर रहे होंगे। कंपनी में कुछ ऐसा तो है नहीं। कंपनी के अगर मैं बिजनेस की बात करूँ तो जो पॉलीमर की बिजनेस करती है, पॉलीमर की जो ट्रेडिंग होती है, पॉलीमर बेस्ड जो प्रोडक्ट बनते हैं, पॉलीमर से जो प्लास्टिक बनती है, ठीक है, इसकी ट्रेडिंग करता है वो। और इसकी बिजनेस में कुछ ये स्पेशलिटी नहीं है, नॉर्मल बिजनेस है और इसके कॉम्पिटिटर्स हज़ारों हैं, ठीक है। इतना बात आप याद रखिए। तो किस बेसिस पे ये मार्केट प्राइस पे इतने ज़्यादा ऊपर लेके जा रहे हैं, कभी ना कभी तो ये प्रॉफिट बुक करके यहाँ से निकलेंगे। तो मैं बस ये बोल रहा हूँ कि पेनी स्टॉक का कोई रेंज नहीं है, चार रुपये से ये बीस रुपये भी जा सकता है, पचास रुपये भी जा सकता है, कुछ भी हो सकता है। जब पंप करने की बात आती है ना तो पंपिंग का कोई रेंज नहीं है, और, और अगर डंप करने के बात आई तो डाउन का कोई रेंज नहीं है।
तो बस आ, मैं यही बताना चाह रहा था कि किस तरह के रिस्क हो सकती है। रिस्क दोनों साइड है, फ़ायदा भी है नुकसान भी है। पेनी स्टॉक से बहुत लोग पैसा बनाते भी हैं, जो मान लीजिए अगर किसी ने बॉटम पे बाई किया होगा, गलती से भी बाई किया या फिर कुछ सोच के बाई किया, ट्रेंड लाइन से बाई किया, किसी भी तरीके से बाई किया, जहाँ पे जो बाई किया वो अच्छे पैसे बना रहे हैं। लेकिन इस तेज़ी को देखकर बहुत लोग जो नए इन्वेस्टर्स है, जो रिटेल इन्वेस्टर्स है, वो इस लेवल पे भी बाय करते हैं, ऊपर के लेवल पे भी बाय करते हैं। ये फंसते हैं, ठीक है, ये नहीं फंसेंगे, ये तो निकल जाएंगे, ये लोग फंस जाते हैं। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि इस तरह की हाई लेवल पे बाय करना पेनी स्टॉक कितना ज़्यादा रिस्क हो सकता है। पैसे बनाने वाले तो बनाते हैं, वो कहीं ना कहीं से पैसे बनाएंगे, पेनी स्टॉक से भी पैसे बनाते हैं, क्वालिटी स्टॉक से भी पैसे बनाते हैं। तो इस वीडियो से मैंने आपको बस यही बताया कि किस तरह के रिस्क है और आपको पेनी स्टॉक में लेने से पहले उसकी रिसर्च ज़रूर करनी चाहिए। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर इस वीडियो के कंटेंट से रिलेटेड आपको कुछ भी क्वेरी आती है तो आप वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। vikas life care के स्टॉक के बारे में और भी ज़्यादा कुछ नॉलेज चाहिए तो आप मेरे साथ telegram चैनल पर जुड़ सकते हो, मैं वहाँ पे आपको अपडेट करता रहूँगा इस स्टॉक के लिए। तो वीडियो को आप यहीं पे एंड करते हैं।
कुछ अच्छे fundamentals वाले स्टॉक में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो मेरे साथ मेरे telegram चैनल पे जुड़ जाओ। मैं वहाँ पे आपको अच्छे फंडामेंटल के स्टॉक्स बताता हूँ, वहाँ पे अच्छे आपके रिटर्न बन सकते हैं, more than five percent, more than ten percent के रिटर्न बनेंगे आपके। तो न्यू चैनल है अभी, अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कमेंट में पिन कर दिया है। telegram की लिंक अगर कमेंट में ओपन नहीं होती है तो vpn ऑन कर लेना, vpn लगाने के बाद ओपन लिंक हो जाएगी। तो telegram एक अच्छा सोर्स है। अब मैं चाहता हूं कि आप वहां पे ज़रूर आओ, कुछ दिन रह के देखो, अगर आपको अच्छा नहीं लगे तो लीव कर लेना, आगे आपकी मर्जी। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताएं।
देखिए ये सब तो लोगों की सोच है, पर पैसा आपका है, दूसरे की सोच पे विश्वास नहीं कर सकते। बस आप अपना एनालिसिस कीजिए, आपको क्या लगता है आप डिसाइड कीजिए आप क्या करना चाहते हैं। अभी के लिए अगर बस मेरा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करके मोटिवेट ज़रूर कीजिए। ये आप डिसाइड करेंगे कि आपको बाय करना है या नहीं करना है, पैसा आपका है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप मेरे बताए गए शेयर्स पे बाय करें, आप अपना एनालिसिस खुद करें, आप अपने एडवाइजर से सलाह लें। अगर आपको लॉस या प्रॉफिट होता है तो इसमें मेरे या मेरे चैनल की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी।